बहुत अच्छे। कहती है कि तमाम हिंदुओं की शान आज अलाउद्दीन खिलजी की जूती के नीचे दबी हुई है और हिंदुस्तान में ऐसा कोई नहीं जो उसका मुकाबला कर सके। सजनों, बादल के सामने जाके मिनती करती है, किस तरह से दूसरी बात में लिखा और क्या बताया भला।
बिन करतब के फल को ना, बिन करतब के फल को ना।
ये बात, अरे सुन बादल, हिंदुओं का एक शेर और जो अलाउद्दीन खिलजी की कैद में पड़ा हो उसकी घरवाली को ले जाने का ऐलान कर दिया हो, तुम्हारा जीना बेकार है हिंदुओं। सजनों किस प्रकार कहती है तीसरी बात में क्या लिखा भला कैसे। ए फंदे में तेरा मामा है, मौका हर बार मिले कोना, शादी फिर भी हो जागी तेरा मामा फिर मिले कोना।
ये शादी फिर भी हो जागी तेरा मामा फिर मिले कोना।
ये पांचों उंगली नहीं बराबर, शेरों पे जेर झिले कोना। जो खिलजी ने रच रखा कहीं अंधेर मिले कोना।
ये जो खिलजी ने रच रखा कहीं अंधेर मिले कोना।
ये जिंदा शेर मिले कोना रे, जिंदा शेर मिले कोना, रह क्या नैनों में जल कोना।
मैं गाऊं तो सुनता जाइए बिन करतब के फल कोना, बिन करतब के फल कोना।
दूल्हा बने बादल ने केवल एक कदम आगे बढ़ाया ही था कि मामी के गीत की लाइन कानों में सुन गई। सजनों, मोड़ तार दिया, सेहरा उतार दिया और उतार के औरतों के बीच पहुंच गया। आखिर कौन है जो ऐसा गीत गा रही है, क्या कारण है? सजनों, जब पता चला कि सामने मामी पद्मावत खड़ी है, आंखों में आंसू लिए, मना कर दिया, शादी नहीं करूंगा, पहले ये काम करूंगा, अपने मामा की बंद छुड़ा के लाऊंगा। किस प्रकार आखिरी बात में लिखा, क्या बताया भला?
करतब के फल कोना, गम के गीत गावती चाली, बादल गीत नकल कोना, मैं गाऊं तो सुनता जाइए, बिन करतब के फल कोना, बिन करतब के फल कोना।
बिन करतब के।